स्मार्फल मार्केट में वन प्लस की उतनी हिज़त बची है जितने मेरे चैनल पे सब्सक्राइबर्स है खेर आज मैं आप लोगो को बताऊगा कि कैसे वन प्लस आपके भरोसे का फायदा उठाकर अब भी आपका काट रहा है बड़ा वाल जैसा आप लोगो को पता होगा कि अभी करेंटली मार्केट में वन प्लस के सिर्फ टीनी फ्लाक्शिफ फोन्स है वन प्लस टैनार जिसकी प्राइस आपको एमाजन और फ्लिपकार्ट पे अराउंड थर्टी थाउज़न कास पास दिख जाएगी एक 2000 उपर नीछ रखलो वन प्लस टैनी जिसकी प्राइस आपको आराउंड 50,000 कास पस दЕखने को मिल जएगी उफरस का वेटी ज़रू करना अपिर प्राइस यह क necesi प्राइस आपको आराउंड 62,000 कास पस देखने को मिलेगी एक चीज़ को छोड़कर अल्मोस सभी पॉइंट्स में OnePlus 10R और 10T बिल्कोली सिमिलर है डिफेरेंसों से 10 Pro में ही है जैसे की डिस्प्ले अब OnePlus 10R और 10T दोनों ही में आपको 6.7 इंचेस की एक Q8 AMOLED दिस्प्ले देखने को मिलती है इस फोन में आपको 6.7 इंचेस की डिस्प्ले देखने को मिलती है अब भले ही 10R और 10T में 15,000 का डिफेरेंस हो बट डिस्प्ले में दो डिफेरेंस देखने ही रहा I know 10 Pro के डिस्प्ले इन दोनों ही पहुन से बहुत जाद अच्छी है बट इतिनी भी अच्छी नहीं के 27,000 रुपे एक्ष्रा देदू अब आप लोग सोच रहे हो कि अंकित भाई हम दिस्प्ले के लिए थोड़ी ने पैसे दे रहे हैं हम तो परफोर्मेंस के लिए तो आइए उसी की बात पर लेते है तो OnePlus 10R में आपको MediaTek Dimensity 8100 Max का प्रसेसर दिया हुआ है देखो वैसे तो यह प्रसेसर बहुत ज़्यादा पॉर्पुल है बट पता नहीं क्यों यह PUBG जैसे गेम्स को उसके हाई सेटिंग्स पर चला ही नहीं पाता वही बात करें OnePlus 10T की तो इस फोन में आपको Flagship Snapdragon 8 Plus Gen 1 देखने को मिलता है इस फोन में आप सभी गेम्स को उसकी हाई सेटिंग्स पर प्ले कर सकते हो मतलब जो 15,000 आप एक्ष्टा दे रहे हो उसका थोड़ा बहुत बेनेफिट नजर आ रहा है इसका मतलब 10 Pro में इससे भी अच्छा प्रोसेसर होगा ऐसा नहीं है इस फोन में आपको Snapdragon 8 Gen 1 देखने को मिलता है और ये भी 4NM architecture पर बेस्ट है बस फरक इतना है कि 8 Plus Gen 1 के comparison में ये वला फोन थोड़ा सा जादा हीट होता है हाँ इस फोन में भी आप सभी गेम्स को उसकी हाई सेटिंग्स पर प्ले कर सकते हो अब वैसे तो 10R और 10T में exact same camera setup दिया हुआ है जहाँ पर primary camera है 50MP with f1.8 aperture 40-5000 के phone में OIS तो हो गई 8MP ultra wide with f2.2 aperture जिसमें की 120 degree का field of view दिया हुआ है और साथ में 2MP का macro sensor भी दिया हुआ है जिसकी चर्शा हम अगले वीडियो में करेंगा Camera setup में तो difference नहीं है और photos भी दोनों ही phone से almost similar ही आते है चाहे आप दिन में capture करो या फिर रात में difference ना के बराबर है लेकिन एक जगा difference है बाई OnePlus 10R में MediaTek का processor होने के वज़े से आप इस phone में 4K 60fps वाले वीडियो को shoot नहीं कर सकते मगर क्यों? Processor तो capable है फिर 4K 60 का option क्यों नहीं मिल रहा है अब सब कुछ सस्ते में दे दिया तो इनके महेंगे वाले phones को कौन खरीदेगा रही बाट 10 Pro की तो इस phone का camera लिटरली बहुत अच्छा है अब वैसे तो इस phone में भी आपको triple camera का setup देखने को मिलता है इसमें OIS भी है, सबाज 1 Plus photos की बात करो तो इस phone में hazard blood का integration होने के वज़े से colors, contrast and dynamic range बहुत अच्छा है especially ultrawide के photos बहुत ज़्यादा अच्छी लगती क्योंकि इसका FO भी बहुत ज़्यादा है वीडियो की बात करो तो इस phone के primary sensor सा आप 8K वीडियो भी shoot कर सकते हो बट ultrawide में सिर् 4K कही option मिलता है और sadly telephoto lens is limited to 1080p पता नहीं क्यों, मतलब बड़ोसों के खिलके पे zoom तो कर पाऊगे बट 4K वीडियो नहीं ले सकते है connectivity की बात करो तो तीनो इफोंस 5G है सब इफोंस में Bluetooth 5.2 का support दिया हुआ है Wi-Fi 6 भी तीनों में ही है लेकिन OnePlus 10R और 10T में USB 2.0 दिया हुआ है बट OnePlus 10 Pro में USB 3.1 की connectivity है मतलब data transfer बहुत तेज होगा भाई और subscribe करोगा तो चैनल की growth भी तेज होगी चैनल की growth का तो पता नहीं बट charging तीनों ही फोंस में बहुत तेज होती है खेर, OnePlus 10T में अज़न ही है इस फों में आपको 4800 mAh की battery देखने को मिलती है with 150W first charging जो की 15-20 मिनिट में ही आपकी phone की battery को full charge कर देगा वही OnePlus 10 Pro में आपको 5000 mAh की battery देखने को मिलती है with 80W fast charging और तीनों ही बॉक्स में charger भी मिलेगा Apple वालों देख रहे हो तो सुधर जाओ but OnePlus 10 Pro की खास बात ही है कि इस phone में आपको 50W fast wireless charging भी मिलती है और चाहो तो reverse wireless charging भी कर सकते हो अब इस पूरी वीडियो को summarize करते हैं और आपको बताते हैं कि इन तीनों ही phones में actually कितना difference है मतलब क्या आपका काम OnePlus 10R से चल जाएगा या फिर लोन लेकर OnePlus 10 Pro लेना पड़ेगा OnePlus 10R और 10T में सिर्फ एक ही डिफरेंस है और वो है प्रोसेसर का जिसके लिए 15,000 एक्सर देने पड़ेंगे मतलब अगर आप बहुत ज़दा गेमिंग करते हो या फिर आपको performance system टॉपनों चाहिए तभी 15,000 एक्सर देने वरना क्यों दोगे रही बात OnePlus 10 Pro की तो ये वाला फोन बाकी दोनों फोन से सिर्फ तीन चीज़ों में आ गया है जिसमें से एक को फुली consider भी नहीं किया जासकता है मतलब wireless charging I'm not sure about you guys but मेरे पास एक ऐसा फोन है जो कि wireless charging को support करता है पट अस तक मैंने यूज़ ही नहीं किया आप लोगों ने यूज़ किया है क्या comments करके बताना जरा चाहो तक उनका नाम भी लिख सकते है but if you'll talk about display I accept कि OnePlus 10 Pro के display बाकी दुनों phone से बहुत ज़्यदा अच्छी है but क्या इतनी अच्छी है कि आप उसके लिए extra 27000 रुपे दोगे यह तो आपको ही decide करना पड़ेगा रही बात cameras की तो yes यहाँ पर difference है और सब papers पर ही नहीं भाई actual में भी difference है अब आपके लिए homework ही है कि आपको comment section में बताना पड़ेगा कि आपके लिए इन 39 phones में से best value for money कौन सा है कि आप ज़्यादा पैसे देकर 10 Pro की तरफ जाओगे या फिर 10R लेकर कुछ पैसे बचाओगे और शायद दोस्तों को party भी दे दो party दो या ना दो बट लेफ्ट वाले वीडियो को ज़रूर देखना मज़ा आएगा नहीं तो राइट वाले वीडियो साब को पता चलेगा कि 30,000 के अंदर best phone कौन सा है और मैं मिलता हूँ आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए Hasta la vista